Hello friends, welcome back to my YouTube channel. तो गाइज़ आज मैं आपको Paneer bread pakora की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ, जिसके लिए मैंने सबसे पहले besan लिया है। मैंने दो कटोरी भरकर besan लिया है और आधी बाउल मैंने चावल का आटा लिया है और kasoori methi ऐड करूँगी और ajwain ऐड करूँगी। इसको थोड़ा क्रश कर लेना है और इसमें ऐड कर लूँगी और इसमें अब नमक ऐड कर लूँगी, हल्दी पाउडर ऐड कर लेना है और इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेना है। अब हम इस मिक्सचर में थोड़ा थोड़ा करके पानी ऐड करेंगे और स्पून से अच्छे से मिला लेंगे। एक साथ पानी ऐड नहीं करना है। अगर एक साथ पानी हम ऐड करेंगे तो हमारा जो पेस्ट है वो थोड़ा रनिंग बन जाएगा, इसलिए हमें थोड़ा थोड़ा करके पानी इसमें ऐड करना है और अच्छे से मिलाना है ताकि इसमें गुठलियाँ ना बन जाए। दो बाउल besan और आधी बाउल चावल के आटे में मेरे को एक गिलास पानी लगा है। तो हमने स्पैचुला से अच्छे से इसको मिक्स कर लिया है। अभी घना है तो हम थोड़ा सा पानी इसमें और ऐड कर लेते हैं। तो इसको हमने थोड़ा पतला रखना है, ज़्यादा घना नहीं रखना है। अगर ज़्यादा थिक होगा तो हमारा जो पकौड़ा है वो अच्छे से नहीं बनेगा, तो इसलिए इस तरीके का घोल हमें चाहिए। अब हम Paneer bread pakora की स्टफिंग बना लेते हैं। तो सबसे पहले मैंने तीन उबले हुए आलू को ग्रेट कर लिया और इसमें चिली फ्लेक्स ऐड कर लिया और grated ginger garlic paste add कर लिया और अमचूर पाउडर ऐड कर लिया और कोरिएंडर पाउडर ऐड कर लिया और क्यूमिन सीड्स पाउडर ऐड कर लिया और Red chilli powder ऐड कर लिया और टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक ऐड कर लिया और दो चॉप्ड ऑनियन इसमें ऐड कर लिए और हरा धनिया ऐड कर लिया और इन सबको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मिक्सिंग हमारी काफ़ी अच्छे से होनी चाहिए। Green chutney तैयार कर लेते हैं। तो जिसके लिए मैंने सबसे पहले पुदीना की पत्तियाँ ली है और हरा धनिया लिया है और हरी मिर्च और लहसुन की कलियाँ ली है और तीन प्याज लिए हैं, इनको मैं कट कर लूँगी। और अब मैं इसमें दो टमाटर ऐड कर लूँगी। इनका ये ऊपर वाला जो सिरा है उसको कट कर लेना है।
अब मैं इसमें मैंगो पाउडर ऐड करूँगी, नमक ऐड करूँगी और इसको अच्छे से ग्राइंड कर लूँगी। तो ये देखिए, हमारी चटनी बनकर रेडी हो गई है। Paneer bread pakora बनाने के लिए हमें आठ ब्रेड की ज़रूरत है और एक पीस मैंने Paneer का लिया है, इसके मैंने स्लाइस कट कर लेने हैं। तो बिल्कुल पतले पतले स्लाइस आपने कट करने हैं। ये देखिए, इस तरीके के स्लाइस आपने कट करने हैं, एकदम पतले पतले, ज़्यादा मोटे नहीं करने हैं, नहीं तो अंदर से जो हमारा ब्रेड है वो बीच से फट जाएगा। तो ये देखिए, बिल्कुल ब्रेड के बीच में सेट आना चाहिए इस तरीके से, और ताकि हम जैसे चारों साइड अच्छे से दबाएं तो जो हमारी स्टफिंग है वो बाहर नहीं निकले। तो अब हम Paneer के slices को इसी तरीके से कट कर लेंगे, एकदम पतला पतला। ये देखिए, मैंने सारे Paneer के slices कट कर लिए हैं। तो अब मैंने गैस पर कढ़ाई रख ली है और इसमें मैं रिफाइंड Oil ऐड करूँगी और इसको गर्म करने के लिए छोड़ दूँगी। और जो हमने besan का घोल रखा है इसमें मैंने half tablespoon baking powder add किया है और इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर सकते हैं, बट मैंने इसमें पानी ऐड नहीं किया क्योंकि यह थोड़ा पतला है, तो मैंने डायरेक्ट ही इसमें मिला दिया। सबसे पहले हमने ब्रेड के ऊपर Green chutney स्प्रेड कर लेनी है। इसको अच्छे से फैला देना है ब्रेड के अंदर चारों साइड। और इसके अंदर अब हम पोटैटो की स्टफिंग जो बनाई है वह भी अच्छे से फैला लेंगे और इसके ऊपर Paneer का स्लाइस रख लेंगे और ऊपर से हम दूसरा ब्रेड रख लेंगे और चारों कोनों को अच्छे से प्रेस कर लेंगे ताकि जो हमारी आलू की स्टफिंग है वह इसमें अच्छे से फिट हो जाए। तो सेम इसी प्रोसेस से हम अगला Paneer bread pakora भी रेडी कर लेंगे।
तो फ्रेंड्स, आप भी इस रेसिपी को बनाकर अपने घर में एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। यह ब्रेड Paneer pakora की रेसिपी खाने में बहुत ही टेस्टी होती है। आप इसको किसी भी टाइम बना सकते हैं, ब्रेकफास्ट में बना सकते हैं, लंच में बना सकते हैं, डिनर में बना सकते हैं या बच्चों को टिफ़िन बॉक्स में डालकर दे सकते हैं। ये खाने में बहुत ही टेस्टी होता है। तो आप कौन-कौन स्टेट से मेरी वीडियो को देख रहे हैं, मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना कि आपको मेरी यह वीडियो कैसी लगी। अगर आपको मेरी यह वीडियो अच्छी लगी तो लाइक का बटन दबाना, अगर नहीं लगी तो डिसलाइक का बटन भी दबा सकते हैं। तो अब जो हमने gram flour का पेस्ट रखा है, अब हम जो ये ब्रेड है इसको हम इसमें अच्छे से डिप कर लेंगे। इस तरीके से देख रहे हैं आप, मैंने चारों कोनों को अच्छे से इसमें डुबो दिया है। इसी तरीके से आपने इसको डुबोना है और हमने गरम-गरम तेल में इसको डालना है। ये देखिए, इस तरीके से डालना, सावधानी से आपने तेल में पकौड़ा को डालना है, क्योंकि इसको डालते ही तेल के छींटे भी पड़ सकते हैं आपके ऊपर, तो आपने सावधानी से पकौड़ा बनाना है और इसको अलट पलट कर लेना है। तो देखिए गाइस, कितना अच्छे से हमारा ब्रेड का पकौड़ा जो है फूला फूला सा बना है। तो हमने दूसरा पकौड़ा भी इसी तरीके से बना लेना है। तो इसको भी हमने बेसन की कोटिंग करनी है अच्छे से और इसी तरीके से घुमा घुमा कर इसके अंदर हमने जो है बेसन की कोटिंग करनी है। तो ये देखिए, इसको भी हम फ्राई कर लेते हैं। तो इसको भी हमने पलट लेना है। गैस की फ्लेम को आपने मीडियम टू हाई करना है। अगर आपको लगे कि तेल थोड़ा ठंडा हो रहा है तो आपने गैस की फ्लेम को हाई कर लेना है और ज़्यादा गर्म हो तो मीडियम कर लेना। ये देखिए, हमारा दूसरा पकौड़ा भी बनकर रेडी हो गया है। अब मैं दो ब्रेड को तिकोने शेप में कट कर लूँगी। तो ये देखिए, मैंने दो ब्रेड को तिकोने शेप में कट कर लिया है। Paneer के स्लाइस को भी हमने तिकोने शेप में कट कर लेना है। अब हम ब्रेड के ऊपर Green chutney ऐड करेंगे और एक साइड हम टोमेटो सॉस स्प्रेड कर लेंगे।
अब इसके ऊपर जो हमने आलू की स्टफिंग बनाई है, उसको स्प्रेड कर लेंगे। अब Paneer के स्लाइस है, इसके ऊपर ऐड कर लेंगे। और इस तरीके से ब्रेड के पीसेस को इसके ऊपर रख लेंगे और हाथ से धीरे धीरे प्रेस करेंगे। और अब हम इसको besan लगा लेंगे। इसको हमने ज़्यादा देर besan में नहीं डुबोना है, नहीं तो ये टूट जाएँगे। बस अलट पलट करके एकदम सीधा ही फ्राई करने डाल देना है। और इसको हमने गोल्डन ब्राउन होने तक अच्छे से फ्राई कर लेना है। तो हमारा ट्रायंगल शेप वाला Paneer bread pakora भी रेडी है। तो अब हम इसको प्लेट में निकाल लेते हैं और गैस की फ्लेम को बंद कर देते हैं। तो चलिए चेक करते हैं इसका साउंड। तो देखिए कितना अच्छा क्रिस्पी बना है।
अब हम सभी ब्रेड को नाइफ से बीच से कट कर लेंगे। और गाइस दिखाती हूँ, ये देखिए कितना अच्छे से हमारा ब्रेड दिख रहा है बीच से।
और इसका जो स्टफिंग है वो अभी अच्छे से पक गई है। तो गाइज़ आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना कि आपको मेरी यह रेसिपी कैसी लगी। तो guys please like, share and subscribe to my channel. तो ये देखिए गाइज़ मैंने यह भी कट कर लिया है। तो इसमें मैंने टोमेटो सॉस लगाई थी बीच में, तो देखिए टोमेटो सॉस भी इसमें बीच में दिख रही है। अब इसको भी मैं ट्रायंगल शेप में काट लूँगी और इन सबको मैं प्लेट में सर्व कर लूँगी। प्लेट में मैंने Green chutney और टोमेटो सॉस को रख लिया है और ग्रीन चिली रख ली है और मैंने एक एक करके सभी ब्रेड के पीसेस को इसमें रख लेना है। अब मैं इसके ऊपर ग्रेट किया हुआ रॉ कोकोनट स्प्रिंकल कर लूँगी।
और सजावट के लिए मिंट लीव्स इसमें ऐड कर लूँगी। तो चलिए गाइस, एक पकौड़ा टेस्ट करके बताते हैं कैसा बना है। तो मैंने चटनी में डिप कर लिया है इसको और अब इसका टेस्ट चेक करके बताती हूँ। हम्म सो यम्मी। तो चलिए गाइज़, मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए bye bye and take care.